नमस्कार साथी, योजनाओं की श्रृंखला में एक और नई योजना के बारे में आज हम बात करेंगे। एग्जाम के दृष्टिकोण से जितने भी सवाल बनते हैं उन सभी को कवर करते हुए टू द पॉइंट हम बात करते हैं। चलिए सबसे पहले हम ये जान लेते हैं आज की योजना का नाम क्या है। साथियों, आज की योजना का नाम है पालनहार योजना। पालनहार योजना ये साथियों क्यों अप्लाई की गई, लागू की गई, क्यों इस योजना का महत्व है, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं। साथियों, पालनहार योजना के अंतर्गत क्या होता है कि वे सभी बच्चे आते हैं, मुख्य रूप से हम बात करें अनाथ, आप इसको सिंपल सा याद रखेंगे कि अनाथ बच्चों के संदर्भ में ये योजना चलाई गई है और अनाथ बच्चों का जो भी व्यक्ति उत्तरदायित्व लेगा उसे पालनहार कहा गया है। ठीक है, यानी कि जो भी बच्चे, जो भी व्यक्ति जो है इन पालनहार बच्चों की देखभाल करेगा उसे पालनहार कहा गया है। इन अनाथ बच्चों की जो भी देखभाल करेगा उसे पालनहार कहा गया है। लेकिन मुख्य रूप से यदि हम यहाँ बात करें कि भाई पालनहार योजना के अंतर्गत कौन से बच्चे शामिल होंगे, आपने सीधा सा देख लिया अनाथ बच्चे, लेकिन इसमें भी बहुत सारी कैटेगरीज उन्होंने दी हैं कि अनाथ किस प्रकार से बच्चा जो है या आ, माना जाएगा। तो यहाँ मैं आपको बता दूं, एक तो सीधा जो अनाथ होता है जिसके दोनों के माता पिता की मृत्यु हो चुकी है, या कुछ ऐसी कंडीशंस भी होती हैं कि जिसमें माता या पिता दोनों में से किसी एक की मृत्यु हो चुकी है, एक जो है आजीवन कारावास की सज़ा काट रहा हो, तो वो जो है बालक भी इस योजना के लाभार्थी होंगे। साथ ही में सरकार ने हाल ही में कुछ चेंजेस भी किए हैं, जैसे सिलिकोसिस से पीड़ित जो व्यक्ति है उसके बच्चों को भी पालनहार योजना का लाभ मिलेगा, अगर उसकी जो मृत्यु हो जाती है तो उसके पश्चात भी मिलना ही है। दूसरी चीज़, यदि कोई कुष्ठ रोग से पीड़ित है तो उसको भी इस योजना का लाभ प्राप्त होता है। साथ ही में कोई जैसे मान लीजिए कैंसर जैसी गंभीर बीमारी होती है तो उसके लिए भी इसका जो है इस योजना के पात्र परिवार यहाँ पर माने गए हैं। तो चलिए टू द पॉइंट हम बात करते हैं। अब यहाँ से जो आपके सवाल बनने वाले हैं मुख्य, उनके बारे में बात करते हैं। ये तो आपने समझ लिया। देखिए, सबसे पहले हम बात करें, प्रारंभ में ये योजना केवल अनुसूचित जाति के लिए लागू थी। ये याद रखिएगा, ये सवाल अभी तो नहीं लेकिन पहले पूछा जा चुका है। ये योजना किसके लिए लागू थी? पहले अनुसूचित जाति के लिए, केवल अनुसूचित जाति के जो अनाथ बच्चे थे उनके लिए लागू थी। वर्तमान में इस योजना का दायरा बढ़ाकर सभी श्रेणियों को शामिल कर लिया है। ठीक है, और सभी श्रेणियों के जो अनाथ बच्चे उनको शामिल कर लिया है। अब सबसे बड़ा सवाल पूछा जाता है, पालनहार योजना के अंतर्गत अधिकतम कितने बच्चों को लाभ दे है, यानी कि एक ही जो पालनहार करता है अगर वो तीन बच्चों का पालनहार करता है, यानी कि किसी भी परिवार के तीन बच्चे, अधिकतम तीन बच्चों को इस योजना का लाभ दे है। यानी कि एक ही पिता की अगर कोई तीन संतान है तो उनको जो है ये योजना का जो है इसके अंतर्गत पात्र माना जाएगा। आगे हम बात करें तो देखो, जीरो से छः वर्ष, जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग के बच्चों को पाँच सौ रुपये प्रति माह दिया जाएगा।
उनके भरण पोषण पालन पोषण के लिए हम कह सकते हैं। और इसके लिए एक अनिवार्य शर्त है साथियों, आंगनबाड़ी। वो कहाँ जाना चाहिए कि उसका जो है आंगनबाड़ी वो अवश्य जाना चाहिए, अनिवार्य है, तभी उसको इस योजना का लाभ मिलेगा। साथ ही में अगर 6 से 18 वर्ष के बीच में अगर कोई आयु वर्ग है और उस बच्चे को जो है एक हज़ार रुपये प्रति माह दिए जाएंगे, लेकिन उसके लिए भी अनिवार्य शर्त है कि उसको विद्यालय जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि वो विद्यालय नहीं जाता हो तो इस योजना के अंतर्गत उसे लाभ प्राप्त नहीं होगा। तो मुख्य रूप से आपके सामने दो आयु वर्ग, दो कैटेगरी हैं, जीरो से छः वर्ष में पाँच सौ और छः वर्ष से अट्ठारह वर्ष में एक हज़ार रुपये प्रति माह दिया जाएगा। अब छोटा बच्चा होगा वो कहाँ जाता है? आंगनवाड़ी, और बड़ा होगा छः साल से ऊपर, आप सभी को पता है बालक विद्यालय जाने लग जाते हैं, तो दोनों के लिए अनिवार्य शर्त है। अधिकतम कितने बच्चों को लाभ देय होगा इस योजना के अंतर्गत? तीन बच्चों को। प्रारंभ में ये योजना अनुसूचित जाति के लिए थी और जो भी व्यक्ति इस योजना के अंतर्गत बच्चों के जो है पालन के उत्तरदायित्व लेता है उसे पालनहार कहा गया है। आगे हम बात करें वस्त्र, स्वेटर, जूते और इत्यादि के लिए एक मुफ्त सहायता दी जाती है, वो कितनी दी जाती है? दो हजार रुपये वार्षिक। कैसे दी जाती है? दो हजार रुपये वार्षिक उसको ये सहायता दी जाती है। तो अब आपके सामने तीन कैटेगरी हो गई, जीरो से छः वर्ष आयु वर्ग में पाँच सौ रुपये और छः से अठारह वर्ष में एक हज़ार रुपये प्रति माह विद्यालय जाने के लिए अनिवार्य होना चाहिए। वस्त्र, स्वेटर, जूते और इत्यादि अन्य आवश्यकताओं के लिए दो हज़ार रुपये दिए जाते हैं। तो आपसे मुख्य रूप से पहला सवाल जो बनता है आपसे यहाँ से ये बनेगा कि भाई जीरो से छः वर्ष में पाँच सौ रुपये और छः से अट्ठारह वर्ष में एक हज़ार रुपये। अनिवार्य शर्त छोटे बच्चे के लिए आंगनबाड़ी और बड़े वाले के लिए विद्यालय जाना, और वर्ष में दो हज़ार रुपये एकमुश्त सहायता प्राप्त होगी। केवल किसके लिए थी? अनुसूचित जाति के लिए। अधिकतम कितने बच्चों को लाभ देय हो सकता है? तीन बच्चों को देय हो सकता है, ठीक है। अब लेकिन यहाँ पे कुछ कंडीशंस हैं, कुछ शर्तें हैं, वो भी हमें जानना आवश्यक है, क्योंकि कई बार एग्जामिनर चार ऑप्शंस आपके सामने देता है कि पालनहार योजना के अंतर्गत निम्न में से कौन सा कथन गलत है या कौन सा सही है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम वहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं। तो हमें ये क्लियर रखना है। इसके अंतर्गत मुख्य रूप से तीन शर्तें हैं। देखिए मैं आपको यहाँ पर जो है शर्तों के रूप में तीन शर्तें जो है मुख्य रूप से बताता हूँ। पहला तो जो है परिवार की वार्षिक आय, यानी कि जो भी पालनहार करता है या जिस भी परिवार के वो बच्चे हैं जो अनाथ हो गए हैं, उस परिवार की आय एक पॉइंट बीस यानी कि एक लाख रुपए और बीस हजार रुपए, एक पॉइंट बीस लाख रुपए वार्षिक से अधिक नहीं होगी। यानी कि अधिकतम कितनी हो सकती है? एक लाख बीस हजार रुपए। नंबर दो कंडीशन, इस योजना के अंतर्गत वो बच्चा भी पात्र नहीं होगा जिसकी आयु 18 वर्ष से अधिक होगी, यानी कि उसी बच्चे को लाभ दे हो सकता है जिसकी आयु 18 वर्ष से कम हो। आपने देखा अधिकतम कितनी यहाँ दे रखा है? 18 वर्ष। इसके बाद में इस योजना का कोई लाभ दे नहीं होगा। नंबर तीसरी बात, यहां पर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, जो बच्चा है वो और जो पालनहार करता है वो, ये दोनों के दोनों कहाँ के? राजस्थान के मूल निवासी होने चाहिए। कहाँ के? राजस्थान के मूल निवासी होने चाहिए। ठीक है, आप इसको स्पष्ट रूप से लिख लीजिएगा, मूल निवासी होने चाहिए। और अगर मूल निवासी नहीं है तो ऐसी कंडीशन के अंदर यदि हम बात करें तथा, या माफ कीजिएगा, तथा अगर नहीं है तो तीन वर्ष से राजस्थान में रह रहे हों। कितने वर्ष से? तीन वर्ष से वो राजस्थान में निवास कर रहे हों, उसी कंडीशन के बाद में ही यहाँ पर इस योजना के अंतर्गत वे पात्र हो सकते हैं। तो मुख्य रूप से आपको ये तीन शर्तें याद रखनी है। वार्षिक आय जो है एक लाख बीस हजार रुपये से अधिक नहीं होनी चाहिए। दूसरा, अट्ठारह वर्ष से आयु के अधिक बच्चे इसके अंतर्गत पात्र नहीं है। और पालनहार योजना के अंतर्गत जो पालनहार करता है और जो बच्चे हैं वे राजस्थान के मूल निवासी हो, होने चाहिए। और अगर वे मूल निवासी नहीं हैं तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम बात करें उनको कम से कम तीन साल से वो राजस्थान में निवास कर रहे हों तब भी वे इस योजना के पात्र होंगे। चलिए to the point rapid revision हम कर लेते हैं। सबसे पहले योजना का नाम पालनहार योजना है, ठीक है। और जो भी व्यक्ति जो बच्चों की उत्तरदायित्व लेगा पाल लालन पालन का, उसे पालनहार नाम इस योजना के अंतर्गत दिया गया है। दूसरी चीज़ हम सबसे इंपॉर्टेंट बात करें कि भाई प्रारंभ में योजना केवल अनुसूचित जाति के लिए थी, बाद में अभी वर्तमान में सभी श्रेणियों के लिए ये योजना लागू है और अभी वर्तमान में अधिकतम तीन बच्चों तक इस योजना का लाभ दे है। अगली बात हम करें, जीरो से छः वर्ष तक बालक जो है उसको पाँच सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। शर्त क्या है? अनिवार्य रूप से वो आंगनबाड़ी जाना चाहिए। अगला हम बात करें छः से अट्ठारह वर्ष तक के जो बच्चे हैं उन्हें इस योजना के अंतर्गत लाभ कितना होगा? एक हज़ार रुपये प्रति माह होगा और साथ ही में उसका विद्यालय जाना अनिवार्य है। साथ ही में यदि हम आगे हम बात करें दो हज़ार रुपये एक मुश्त वार्षिक सहायता दी जाएगी। ये क्या है? प्रति महीना है पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये और दो हज़ार रुपये वार्षिक है। तो इनको वार्षिक कब मिलेगा? वस्त्र, जूते और अन्य जो आवश्यकताएं उनकी पूर्ति के लिए पैसा दिया जाएगा। साथियों शर्तें एक लाख बीस हज़ार रुपये, ठीक है, आपको याद रखना परिवार की अधिकतम आय, आय कितनी होनी चाहिए? एक लाख बीस हज़ार रुपये, इससे कम होनी चाहिए। आगे हम बात करें नंबर दो चीज़, अट्ठारह वर्ष से अधिक आयु का जो बच्चा है उसे इस योजना के अंतर्गत पात्र नहीं माना गया है। तीसरी चीज़ जो राजस्थान के मूल निवासी होनी चाहिए और नहीं होते हैं तो तीन वर्ष के अंदर हम बात करें यहाँ पर वे निवास कर रहे हो लगातार तीन वर्ष से, तब वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथियों उम्मीद करता हूँ आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी है और इसके माध्यम से आप जब एग्जाम में सवाल आएगा तो आपका एक भी सवाल गलत होने की संभावना नहीं रहेगी। आप टू द पॉइंट एकदम सही और सटीक जवाब दे सकेंगे। साथियों यदि आपको हमारी योजनाओं की श्रृंखला पसंद आ रही है तो चैनल को Subscribe करें, वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के साथ Share जरूर करें। जय हिंद, जय भारत मेरे साथियों।